हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल मैज मसिस सचिन सर्थ दोस्तों मैज सचिन पाल और देखेंगे आज जो अविट टूंडी एट को आराल बें डीपी से का इजाम हुआ था उसके कुछ कोईशन्स मिले हुए हैं वो आप देखेंगे बहुत ही दोगनी है तो के रहIS पर ऑफार दालिस दिया वेडिये है तो श्रीट करेंगे एखा रहा है यह आयत हो गया फ்रूंट यह आजबे और है वा रहारा एक लिए अजबदर 8 verf tutaj होते हमाहिए यह और तो परिमाब का सूत क्या होता है यानि आद के परिमाब का सूत होता है दो ब्राइकेट में लंबाई प्लश चोड़ाई पर उसके बाद कहला है चेल देखते हैं कोश्च बहुत ही आसान है एकोस कितना हो जाएगा दो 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 एकोस कितना हो तो डो लंभाई कितनी है दो िक्स और चौडाई कितनी है एक्स तो जोड़ें की रितना हो जाएगा तीन थी एक्स प्रकार से एक्स फ़लद कितना हो जाएगा यहांपर आउट हो गया तो आयत का छेत्र फल एक्वस होता है लंबाई बुड़े चौड़ाई लंबाई बुड़े चौड़ाई लंबाई हमारे पास कितनी दिए 16 और चौड़ाई कितनी दिए 8 तो गुड़ा करेंगे 8 के तो 28 एक सो अठाइस आएगा इस प्रकार से इसका जो आएगा एक आएट की लंबाए और चौड़ाई कितना हो जाएगा एक सो अठाइस हो जाएगा तो चखे निए देखे दूसरा कॉष्यन दिया हुआ है किसी धन का चक्रत भ्याद पर दो वर्ज़ का मिस धन 3840 उपए है तो तफा तीर वर्ज़ का मिस धन 46,99 अगत की दिए हमें कहा और भ्याद की दर और ता आए और वमें ग्याद करना है तो एक फार्मुला होता है एक फार्मुला होता है R equals यहाँ पर होता है A2 अपान A1 उपर होता है 1 अपान T2 माइनस T1 माइनस का 1 यह ब्रैकेट लग गया और इंटू में 100 क्योंकि ब्यार की दर कुछ ना तो दर मानिक इसमें होती प्रतिसक में होती है तो हम यहाँ पर निकालेंगे देखेंगे A2 कितना दिया गया है यहाँ पर दो बस यह हो गया T1 मारा हो गया और इधर यह हो गया A1 हो गया और इसके पास में यह हो गया A2 हो गया और यह मारा कितना हो जाएगा T2 हो जाएगा तो फार्वुला होता है R equals A2 upon A1 1 upon T2 minus T1 minus 1 equals 100 तो यहाँ पर R equals निकालेंगे A2 की value किती है चालिस तो सबसे पहले द्याम लगना है जो बड़ा होता उसको उपर रखेंगे और छोटा होता है वो नीचे रखा जाता है तो A2 upon उजाएगा A1 तो इसकी value यहाँ पर लखेंगे A2 upon A2 की value होती है 40 यान में दी गई है और यहाँ पर A1 की value दी गई है 38 38 और इसकी power 1 upon T2 हमारा कितना दिया गया है 3 verse और T1 हमारा दिया गया 2 तो क्या करेंगे 3 minus 2 minus 1 और क्या होता हैगा 100 तो इस परकार से इसको जब cancel करेंगे तो हमारा आजाएगा यह इसको काटेंगे काटेंगे बाद में इस परकार निकालेंगे तो हमारा answer आएगा 20 बटे 3 परसद यहाँ इसको लिख सकते है 6,10,18,2 बचेंगे 20,18,3,6,7 इसका यह भी answer हो जाएगा आपजिट आपके दिये 15 बटे 2 ए दिया गया है 15 बटे 2 परसद और B दिया गया है 25 बटे 3 25 बटे 3 परसद और C दिया गया है 20 बटे 3 परसद और D आपका दिया गया है D आपका दिया 8 परसद तो आप इस position को आराम से साम करेंगे संप करें तो हो सकता का onauen में डेसे वन में याका तो आपका अ की वन और से होगा सीवा ना ठीक है इस depende कार से कोश्यंड आ गया tres निए बहुत ही एङी कोश़न चायी किसे थी पूंछंट की पूझFit 25 ने पर 20% बढ़ा दी जाए तो 6 पर पर क्या परवाव पड़ेगा तो देखें एक वर्ग है यह हो गया वर्ग जिस वर्ग क्या होता है जिसकी 4 बुझा बरावर होती है तो किसी वर्ग की बुझा 20% माल लेते हैं 20% यह 20% यह हो गई और 20% यह हो गई और 20% यह हो गई चारों बुझा 20% यह हो गई किसी वर्ग की बुझा 20% बढ़ा दी जाए तो 6 पर पर क्या प्रवाव पड़ेगा तो देखेंगे एक फार्मुला होता है a plus b यह ऐसे लिखेंगे a plus b फ्लस होता है a b upon 100% गाद लखें फार्मुला a plus b plus a b upon 100% होता है तो इसमें हमारे पास a निकी जो दिया गया है a हमारा कितना होगा और b कितना होगा तो यहाँ पर a b हमारा कितना दिया गया है 20 दिया गया और 20 विबारा कितना दिया गया है 20 तो रखेंगे यह पर तो एक अमाद 20 प्लस 20 प्लस A B M करकेंगे 20 गुड़े 20 और बढ़े में कितना हो जाएगा 100 इस प्रकार 2-0-1-2 तो 20-20 कितने होते हैं? 40 दो दिनी कितना हो जाएगा? 4 तो प्लस में 4 जोड़े के तो कितना जाएगा? 44% इस प्रकार से यांसर दे हमारा आएगा छेट पर प्रवाव पढ़ा है 44% का परवाव पढ़ेगा बहुत ही एजी कोशन पूचे कहें बहुत ही एजी किसी वर्ड की भुजा 20% तो यवर्ड हमारा है इस भुजा प्रवाव 20% अगर बढ़ा दिया जाए तो शेट परवाव क्या परवब पढ़ेगा? तो यह फ़ार्मला होता है इसका शेट परवाव से निकाल लेके परवाव जब पढ़ेगा और चलिए देखनessäर मघला चलिए देखनेर 4 में डूल लगाता च्छूट 116 कि यह बराबर है कोश़वलाई यह 6 देखनेद्म 10-10 स्टरी के बराबर दोल नहीं मान जारा हो तो वेस फार्मूला होता है proprio फार्मुला होता है या A प्लस B करके दिखो यह हमने अभी पढ़ाया था A प्लस B प्लस क्या था A B अपान 100 जब हमारे पास किसी छेट परणों प्रवा परणा करता हमने निकाला था अब यहाँ पर हमें पूच क्या रहा था कि 2% अगर 2 हमारे पास शूट दी होई हो तो हम क्या करेंगे इसके लिए फार्मुला होता है या तो इसी तरीके लिए लिए या तो इस दूसरे तरीके लिए एक्स वारे तरीके तो इस फार्मुला होता है एक्स प्लस Y अब यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस x अपान y फिर लिका होगा 10 परसर हैंनी 100 तो यहाँ पर देखेंगे x की value क्या हो जाएगी x बरावर हो जाएगा 10 और क्या हो जाएगा y बरावर 20 कितनी दो value वारे पदीश में तो रखेंगे 10 प्लस 20 माइनस हो जाएगा 10 गुड़े 20 और आपान में कितना हो जाएगा 100 एक दो एक दो तो यहाँ 10 और 20 कितना हो जाएगा तो इसका गटाएंगे तो कितना जाएगा 28 परस्थ का यानि कि दोनों में छूट अगर आएगी तो कितने परस्थ कि आएगी अठाएगा तो कोई स्कॉर भी कर सकते हैं 10 परस्थ कुछा तो 10 परस्थ काला से निकाले चूट उसके 20 परस्थ का निकाले दोनों का जोड लेंगे जोडने के बाद में जो मान आएगा वो हमारा 28 या यानिके दोनों में छूट होगी तो इस परकार कोईशन हमारा फूरों के आएगा फायो कोईशन दिया बहुत ही सरले भी दिया है लिकाए 10 थीटा वरावर 3 बड़े 4 10 थीटा एक उस दिया 3 बड़े 4 तो कास थीटा का मान गाज़ कीजिए तो कुछी नहीं करता इस que! 10 थीटा वरावर रोता है यह अपर एक यह होता है ल और यह होता नीचे बेस्ऑस हाधार होता है दिनकाल एंगी तो कारफ Geus नमें कितना है पांच हो जाएगां इस परकार से आपके 5 हो गए तो देखें, question number 6 लिखा हुआ है, यह किसी संख्या में पंदा से गुड़ा करके, गुड़न फल से पंदरा घटा दिया जाए, तो प्राप संख्या आर्ट से विवाजित होगी, वह संख्या ग्याद कीजिए, तो देखें जिए, माना संख्या क्या हो जाएगे, AX जब कर मानते हैं, तो AX मानकर कोई भी संख्या मानने, फिर कोई भी चरपन मानते हैं, तो AX हो जाएगा, AX से 15 भी गुड़ा करें, तो कितना हो जाएगा 15 остав हो जाएगा, फिर उससे कहरा, गुड़न फल से 15 घटा दिया जाए, तो गुड़न पहली 15lor को घटा देंगे, प अब इस संख्या में केरा 15 से बुड़ा करके तो 15 एकस हो गई इसमें 15 गटा दिया जाए तो हमने 15 घटा दिया अब जब 15 गटा दिया तो कहे रहा है कि वह हम जो प्राख संख्या हो गई इसे आर्स से वाजित हो इतना हो गया 15 x minus 15 तो इसको साब कैसे में s की value point करनी है तो देखेंगे उपर 15 x गया minus का पंदरा दे तो उसमें से common मिल जाएगा हमें 15 तो 15 कामन होगा तो s minus के हो जाएगा one और अपानवी हो जाएगा eight तो देखेंगे क्या 15 आज़स्वी वाजित है नहीं अगर संक्या संक्या वाजित होगी अगर भी संसंख्या और संक्या दीए तो संक्या वाजित नहीं तो आपन्दरा इह की वह मान रखना है जो गुड़ा क पर आट स्रिवाजित हो जाए अगर हमें X की माल लेते हैं X बरावर हम रखते हैं 9 तो यहाँ पर देखें नौ से हमारा कितना जाएगा 15 इतर वाइनस एक बटे मिटना जाएगा 8 तो इतर देखें कि यहाँ आगे हो जाएगा 15 और गुड़े में 9 से 1 जाएगा 8 और बटे में आट होगा 8 आट कैंसर जाए एक्सप्राइगा आट सर कितना जाएगा 15 तो यहाँ पर हम दूसरी वेलू भी एक्सक्री वेलू ले सकते हैं जैसे 9 लिया गया है तो हमें वह संक्या लेना जिसको बटाले उस संक्या 8 से वाजित हो जाए तो यहाँ पर 9 के सांपन क्या लें 17 ले सकते हैं तो यह पर 17 लेगे तो 17 रखेंगे 15 17 से एक जाएगा 16 बचेगा तो 15 बुड़े कितना है आर्से मारी क्या है विवाजित है तो 15 दूसरी संगे मैं कोई भी अबच्छी आपक्टिया हो सकता है आपका दिया वहाँ पंद्रा दे सकता है या फिर 30 आपक्सक्राइ सब्सक्राइब विद्वाजित हो गांड़ा इस संक्या में 15 से गुड़ा करके गुड़न पल से 15 घंड़ा दिया आप प्राफ यह संक्या जो प्राफ पिर इसमें क्या करना आर्ट से विवाजित होगी अब तो आप तो आप तो पंदरा जो वाजित में यहां पर इसकी वह वाजित हो सके तो नहीं पर नौ तो जब यहां पर नौ रखेंगे तो कितना हो जाएगा नौ से यहां नहीं निकाले तो तीस आएगा पचीस रखेंगे तो पैंताजीस आएगा इसी प्रकार आगे अगर बढ़ाते चलेंगे अगर तो संके तुल बड़ी होती चलेंगे जो भी आपडेट आपका हो आप पी कर देंगे